अरुणांचल प्रदेश में भारतिय सेना का एक हेलिकॉप्टर दुर्घटना का शिकार हो लिया है। अरुणांचल प्रदेश के उपरी सियांग दिले में तूतिंग मुख्याले से 25 किलोमीटर दूर सिंगिंग गाउं के पास आज भारती सेना का रूदर हेलिकॉप्टर दुर्घटना ग्रेस्थ हो गया है। ये मुश्किलों कर सामना करना पड़ा है। जिस जगह पर हाथसा हुआ है वेह तुतिंग हेड़कॉटर से कुछ दूरी पर है। क्रेश साइट का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें पहाडी के पास से धुआ उर्ता दिखाई दे रहा है। इससे पहले 5 अक्टूबर को अरुनांचल के तवांग इलाकी के पास भारती वायू सेना का चीता हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया था। पाइलेट ने जानकवादी थी हाथ से के वक्त हेलिकॉप्टर में दो पाइलेट सवार थे। गंभी रूप से घाल हुए पाइलेटों में से एक लेटिनेंट कर्णल सौरव यादव की इलाज के दौरान मौत हो गई थी। भारती सेना की तरफ से जानकारी में कहा गया था तुवाम के पास अग्रीम छेतर में उडान भर रहा सेना का चीता हेलिकॉप्टर सुभा करीब दस बजे नियमित उडान के दौरान दुरगट नगरस हो गया था। दोनों पाइलेटों फोन नस्दी की सेनी अस्पताल में नेचाया था। ऐसी ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे है यूवी इंडिया न्यूस।